नमस्कार साथियों, Nirmana Classes Ayodhya में आपका हार्दिक स्वागत है। आज एक नई समस्या के साथ मैं आपके समक्ष हूँ। कुछ कभी-कभी घर परिवार में भी ऐसी घटनाएँ हो जाती हैं जो अपराध की श्रेणी में आ सकती हैं। तो देखते हैं क्या है, क्या है। <clears throat> एक 20 वर्षीय महिला है जो कि विधवा है, दृष्टांत इसी प्रकार का है। एक 20 वर्षीय महिला है जो कि विधवा है, जो रात के अंधकार में अपने प्रेमी के साथ भाग जाना चाहती है, यानी कि वो किसी से प्यार करती है, उसके साथ भाग जाना चाहती है। उसके माता-पिता और परिवार वाले इस कृत्य के विरोधी हैं, यानी घर परिवार में इस बात का विरोध है। उसके माता-पिता उसे पलायन करते न देख सकें, यानी जब वो भाग रही हो न देख सकें, रोक टोक न कर सकें। उन्हें मदोन्मत्त बनाने के लिए धतूरे का बीज पीसकर खिला दिया। उसने क्या किया कि उनको मदोन्मत्त बनाने के लिए कि उन्मत्त होकर के वो सो जाएँगे, हमारे इस कृत्य की उनको जानकारी नहीं होगी, धतूरे का बीज पीस करके खिला दिया। वे बीमार पड़ गए। इसका परिणाम यह रहा, धतूरे के बीज का परिणाम यह रहा कि वो बीमार हो गए, लेकिन अंततः ठीक हो गए, मृत्यु नहीं हुई, ठीक हो गए। इस महिला के दायित्व की चर्चा करना है कि इस महिला का क्या दायित्व होगा। ठीक है, एक परिवार है, परिवार में एक कोई भी महिला अपने प्रेमी के साथ भाग जाना चाहती है, लेकिन समस्या क्या आ रही है? समस्या आ रही है कि घर परिवार का विरोध है। अब उसके साथ भाग जाना चाहती है, वो नहीं चाहती है कि घर परिवार में कोई जान पाए, उसके माता-पिता जान पाए और विरोध करें। तो मदोन्मत्त बनाने के आशय से कि मदोन्मत्त हो जाएँगे, सो जाएँगे, तो हम आसानी से अपना कार्य कर सकेंगे, वो उनको धतूरे का बीज पीस करके खिला देती है। परिणामतः बीमार हो गए और लेकिन ठीक हो गए, लेकिन ठीक हो गए। तो उस महिला ने क्या कोई अपराध किया या अपराध नहीं किया, इसके बारे में हमें चर्चा करनी है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न के रूप में भी है और लोगों को जानना भी चाहिए कि ऐसी हरकतें नहीं करनी चाहिए जिससे आपकी किसी आपराधिक दायित्व में फंसने की संभावना हो जाए। वो विधवा हत्या के प्रयत्न के अपराध की दोषी है। क्या माना जाएगा कि उसने हत्या का प्रयत्न किया है। ये जो उसका कृत्य है, धतूरे का बीज पीस कर खाने में मिलाकर खिला देना, ये किसके तुल्य है? हत्या के प्रयत्न। क्योंकि अगर किसी की मृत्यु हो जाती तो हत्या की कैटेगरी में आ जाता, ऐसा माना जाएगा। ठीक है, तो ऐसा माना जाने के लिए, ऐसा माने जाने के लिए हमें हत्या के प्रयत्न से संबंधित धारा 307 भी देखनी होगी। धारा 307 में क्या बात है, और इसी तथ्य पर आधारित एक वाद भी है आपका, मुसम्मात तुलसा का वाद अठारह सौ सत्तानबे का है इलाहाबाद हाई कोर्ट के द्वारा। यानी कि इसी तथ्य पर आधारित, सेम तथ्य पर आधारित एक वाद भी मौजूद है। क्या कहा गया इस वाद में, कौन से आधार बताए गए जिसके आधार पर यह माना गया कि यह विधवा हत्या के प्रयत्न की दोषी है। तो जब हम धारा 307 पढ़ते हैं तो 307 में लिखा हुआ है कि कोई भी कार्य, ठीक है, आशय या ज्ञान, ठीक है, कोई भी कार्य आशय के साथ किया जाए या ज्ञान के साथ किया जाए कि किसी की मृत्यु हो जाए या हो सकती है, लेकिन मृत्यु ना हो तो वह हत्या के अपराध का, हत्या के प्रयत्न के अपराध का दोषी होगा। अब बात आई इस महिला का, इस महिला का आशय नहीं था अपने माता-पिता की मृत्यु करने की, तो आशय के आधार पर तो वह दोषी नहीं होगी, क्योंकि वो अपने माता-पिता को मार नहीं देना चाहती थी, बस इतना चाहती थी मदोन्मत्त हो जाएं, सो जाएं, जान ना पाएं कि हम क्या कार्य करने जा रहे हैं। दूसरी शर्त है ज्ञान की, यानी आशय तो नहीं है लेकिन ज्ञान के लिए। अब ज्ञान के इंटरप्रिटेशन को अगर देखना हो कि किस आधार पे हम कह सकते हैं कि ज्ञान की कैटेगरी में आएगा, तो उसके लिए साथ ही में हम धारा 300 को भी अगर पढ़ लें, साथ में धारा 300 को भी पढ़ लें, यानी कि हत्या का प्रयत्न है, सिर्फ मृत्यु ही नहीं हुई है, तो हत्या में जो टर्म एंड कंडीशंस अच्छे ढंग से लिखे हुए हैं उसके आधार पर हम समझ सकते हैं कि ये हत्या के प्रयत्न में क्यों आया। अगर मृत्यु हो गई होती तो हत्या के प्रयत्न में आ जाता, लेकिन मृत्यु नहीं हुई इसलिए हत्या के प्रयत्न में धारा 307 में दंडनीय हो गई। तो धारा 300 क्या कहती है? तो जब धारा 300 के चौथे खंड को हम लोग पढ़ते हैं, धारा 300 के चौथे खंड को हम पढ़ते हैं, तो वहां पर हमें इस ज्ञान के बारे में एक अच्छा एक्सप्लेनेशन मिलता है, जिसके आधार पर हम मूल्यांकन कर सकते हैं कि इसकी दायित्व क्या होगा, इसके कार्य का परिणाम क्या होगा, वो अपराध के रूप में क्यों गिना जा रहा है। तो धारा 300 का जो चौथा भाग है, उस भाग में, चौथे पार्ट में कहा गया है कि ज्ञान हो, क्या ज्ञान हो कि कार्य, जो कार्य है इतना आसन्न संकट है, ठीक है, ज्ञान हो कि वह कार्य जो आप करने जा रहे हैं इतना आसन्न संकट है और साथ ही साथ अधिसंभाव्यता है, साथ ही साथ अधिसंभाव्यता है, ठीक है, यानी कि इमेंटली डेंजरस ऑल प्रोबेबिलिटी, पूरी प्रोबेबिलिटी है, पूरी संभावना है कि मृत्यु हो ही सकती है। यानी आप अपना कोई कार्य कर रहे हैं तो उस कार्य के बारे में आपको ज्ञान होना चाहिए कि आपके कार्य की प्रकृति क्या है। तो अब इस महिला के कार्य को देखें, इसने, इसने जो कार्य किया वो क्या था? धतूरे का बीज, धतूरे का बीज पीस कर खिलाना। तो ये धतूरे का जो बीज है, ये धतूरे का जो बीज है, यह ऐसी कैटेगरी मानी जाएगी, यह एक ऐसी कैटेगरी मानी जाएगी कि किसी की भी मृत्यु भी कारित करा सकता है। यानी कि यदि आप किसी ऐसे खतरनाक सब्सटेंस का इस्तेमाल करते हैं, डेंजरस सब्सटेंस का इस्तेमाल करते हैं जिससे मृत्यु होने की संभावना हो, तो आप हमेशा इस दायित्व के अधीन हो सकते हैं। तो हमें ध्यान क्या देना है कि उसने क्या किया, धतूरे के बीज को, ठीक है, धतूरा का बीज पीस कर खिलाया। तो धतूरे के बीज की प्रकृति को देखा जाए तो इसकी थोड़ी सी भी अधिक मात्रा होती तो मृत्यु करने के लिए पर्याप्त है। यानी कि इतना बड़ा जो रिस्क उठाया गया, आसन्न संकट कार्य किया गया, वो आसन्न संकटता की स्थिति में क्यों आता है? क्योंकि यहां पर इस्तेमाल किया गया सब्सटेंस धतूरे का बीज है, जिसमें पूरी संभावना है कि किसी की मृत्यु हो सकती है, लेकिन थोड़ी मात्रा कम रह जाने के कारण बीमार तो पड़े लेकिन मृत्यु नहीं हुई। यानी कि जिस एजेंट का यूज किया गया, जिस टॉक्सिक एजेंट का यूज किया गया, जिस सब्सटेंस का यूज किया गया, वो अपनी प्रकृति में खतरनाक है, इसलिए आपका कार्य भी आसन्न संकट की स्थिति में आएगा और उसमें पूरी संभावना है कि मृत्यु भी हो सकती है, इसलिए, इसलिए आपने हत्या का प्रयत्न किया है। ऐसा ही वाद था आपका मुसम्मात तुलसा का वाद, अठारह सौ सत्तानबे इलाहाबाद हाई कोर्ट का। इसमें भी एक महिला ने अपने परिवार के तीन सदस्यों को धतूरे का बीज पीस कर खिलाया अपने प्रेमी के साथ भाग जाने के लिए। परिणाम यह निकला कि सब बीमार हो गए लेकिन जान बच गई। तो जब वो पकड़ी गई और ट्रायल हुआ तो यह निर्धारित किया गया कि यदि आप कोई कार्य कर रहे हैं तो उस कार्य को जानबूझकर यदि आप कर रहे हैं तो उसकी प्रकृति से भी आपको वाकिफ होना चाहिए, और धतूरे के बीज जैसे खतरनाक चीज का आपने इस्तेमाल किया है तो यह माना जाना चाहिए कि आपको ज्ञान है कि इसके इस्तेमाल से मृत्यु भी हो सकती है, इसलिए मृत्यु नहीं हुई, यदि मृत्यु हो जाती, ठीक है, अगर मृत्यु हो जाती तो हत्या का अपराध होता, मृत्यु नहीं हुई इसलिए आप हत्या के प्रयत्न की दोषी होंगी। बहुत सीधी भाषा में किन बातों को ध्यान रखना है, धारा 307 को आपको जानना है। आशय और ज्ञान, तो यहाँ आशय नहीं था इसलिए हमने आशय को हटा दिया, और ज्ञान का विश्लेषण आपको करना है तो वो ज्यादा स्पष्ट तौर पर धारा 304 में दिया गया है कि यदि ज्ञान है आपको, आप कोई कार्य कर रहे हैं तो यह माना जाएगा कि आपका कार्य यदि आसन्न संकट है, अधिसंभाव्य है, तो आपको ज्ञान है, आपको ज्ञान होना चाहिए कि इसका परिणाम मृत्यु हो सकता है, इसलिए आप अपने दायित्व से मुक्त नहीं हो पाएंगे कि हमारा आशय नहीं था मृत्यु कारित करना। ज्ञान तो था कि हम एक खतरनाक चीज का इस्तेमाल कर रहे हैं, जिसके आधार पर यह कहा जा सकता है कि आप हत्या के प्रयत्न के दोषी हैं। यानी कि जो लिखना है वो इस प्रकार लिखना है कि यह विधवा हत्या के प्रयत्न की दोषी है और धारा 307 में दंडनीय है, क्योंकि, क्योंकि यदि कोई भी व्यक्ति आशय या ज्ञान के साथ ऐसा कार्य करता है कि अगर मृत्यु हो जाती तो वह हत्या का अपराध होता, लेकिन मृत्यु नहीं हुई है तो वह हत्या का प्रयत्न का अपराध होगा, धारा तीन सौ के अं-, 307 के अंतर्गत दंडित किया जाएगा। इस दृष्टांत में आशय नहीं है, परंतु धतूरे का बीज इस्तेमाल करना, तो धतूरे की बीज की प्रकृति को देखते हुए यह कहा जा सकता है कि उसे यह ज्ञान होना चाहिए कि इस बीज का इस्तेमाल करने से किसी की मृत्यु भी हो सकती है, बीमार भी हो गए, दुष्प्रभाव भी पड़ा शरीर पर, लेकिन मृत्यु नहीं हुई, इसलिए हत्या के प्रयत्न के लिए दोषी किया जाएगा। उपरोक्त तथ्य मुसम्मात तुलसा के बाद अठारह सौ सत्तानबे इलाहाबाद हाई कोर्ट से मिलते जुलते हैं और इस केस में भी, इस वाद में भी हत्या के प्रयत्न के लिए दोषी ठहराया गया। धतूरे के बीज को एक ऐसा विषैला पदार्थ माना गया जिसकी मात्रा किसी के भी मृत्यु कारित करा सकती है, जिसका दिया जाना किसी की भी मृत्यु को संभावित बना सकता है। यानी कि धारा 300 के चौथे खंड में यह बात स्पष्ट हो जाती है कि यदि उसकी मृत्यु हो जाती तो हत्या का अपराध होता, लेकिन यहाँ मृत्यु नहीं हुई इसलिए हत्या के प्रयत्न का अपराध होगा। छोटी सी बात, मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, घटनाएं दुर्घटनाएं होती रहती हैं, तो हमें भी यह, जिनको एग्जामिनेशन देना है, एग्जाम में इसका आंसर लिखना है, उनके लिए भी यह बात ठीक है।
और उन लोगों के लिए यह बात भी जानना आवश्यक है, ये सभी के लिए वीडियोज़ हैं कि ऐसे हम कोई कार्य ना करें जिससे हमारा भविष्य बर्बाद हो जाए, बेकार हो जाए। किन्हीं भी भावावेशों में आकर के ऐसे खतरनाक कामों को अंजाम नहीं दिया जाना चाहिए। यह भी एक सलाह है मेरी, तो ऐसी बातों को ध्यान रखिए, ठीक है। प्रश्न का उत्तर लिखते समय भी, अपना जीवन जीते समय भी, क्योंकि इससे पूरे भविष्य पर प्रश्न चिन्ह लग जाता है, ठीक है। तो कैसे छोटी सी बात एक इतने बड़े अपराध के रूप में हो जाती, वो आपने देखा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ किसी भी प्रकार की आपको कोई समस्या नहीं होगी, ठीक है। यदि कोई होती है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, आपका जवाब आपको मिल जाएगा। अगले दृष्टांत तक आप इंतजार करिए, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।